Hello everyone, welcome to our YouTube channel. आज हम डिस्कस करेंगे जुलाई 2019 का पेपर वन। ठीक है, पेपर वन को हम डिस्कस करने वाले हैं। जैसा कि आपको पता है, ये चल रही है CDP previous year question paper series, जिसमें हम सारे क्वेश्चन पेपर डिस्कस करने वाले हैं। ठीक, ध्यान रखिएगा, डिस्क्रिप्शन में आपको एक लिंक मिल जाएगा CTET CDP previous year question paper के नेम से। उस लिंक पर आप क्लिक करोगे तो आपको एक प्लेलिस्ट मिल जाएगी जिसमें सारे क्वेश्चन पेपर्स आपको मिल जाएंगे। डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा, उससे आप टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हो, जहां पर आपको सारे पीडीएफ मिलते रहेंगे। ठीक है, स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट के साथ। याद रखिएगा, according to official answer key ये आंसर्स डिस्कस किए जाएंगे और एक्सप्लेनेशन एक्सीलेंट रहने वाला है। स्टार्ट करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन के साथ। Which of the following constructs does right the education right to education act 2009 advocate. निम्नलिखित संरचनाओं में से शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 किसकी वकालत करता है? आरटीई एक्ट 2009 वकालत करता है कि हर एक बच्चे को हमें कक्षा में शामिल करना, हर एक बच्चे को स्कूल में लेकर आना है। जो किसके अंदर आएगा? ये आएगा आपका इंक्लूसिव एजुकेशन यानी समावेशी शिक्षा के अंदर। याद रखिएगा, इंक्लूसिव एजुकेशन में भी हम हर तरह के बच्चों को शामिल करते हैं और इंटीग्रेटेड एजुकेशन में भी हम हर प्रकार के बच्चों को शामिल करते हैं। फिर दोनों में अंतर क्या है? दोनों के अंतर इतना है कि इंक्लूसिव एजुकेशन में हम बच्चे के अकॉर्डिंग हमारे स्कूल के एनवायरनमेंट में थोड़ा सा चेंज कर लेते हैं, ये स्कूल थोड़े से फ्लेक्सिबल होते हैं। लेकिन इंटीग्रेटेड एजुकेशन में हम बच्चों को मुख्य धारा में ही पढ़ाना शुरू कर देते हैं। ऐसा नहीं देखते कि यार ये बच्चा विकलांग है तो इसे चलने के लिए एक स्लोप बनवा दिया जाए। जिस तरह से सीढ़ियों पर बच्चे चढ़कर आ रहे होते हैं वह भी जैसे तैसे उन्हीं पर चढ़ रहा होता है। अगर किसी को देखने में दिक्कत है तो इंक्लूसिव एजुकेशन में उन्हें बैठने के लिए अगल से व्यवस्था होगी जहाँ से उन्हें बोर्ड क्लियर दिखे। लेकिन इंटीग्रेटेड एजुकेशन में जहाँ बच्चे को जगह मिले उसे वहीं बैठना पड़ेगा। तो ये इनमें थोड़ा सा अंतर है। पहले इंटीग्रेटेड एजुकेशन आया था, फिर इंटीग्रेटेड एजुकेशन को अपडेट करके इंक्लूसिव एजुकेशन बनाया गया। तो right answer option number first रहेगा। सेकंड क्वेश्चन है, यह विचारधारा है कि सभी बच्चों को एक नियमित विद्यालय व्यवस्था में समान शिक्षा प्राप्त करने का अधिकार हो। Is is the philosophy that all children have a right to get a equal education in a regular school system. जो रेगुलर स्कूल है उन्हीं में एजुकेशन के बच्चों का अधिकार है। ये बोलता है कौन? समावेशी शिक्षा यानी कि inclusion, inclusive education. Question number third, एक शिक्षक को चाहिए कि वे विशेष संस्कृतियों समुदाय के बच्चों को बढ़ावा दे। विशेष संस्कृति मतलब एक स्पेशल मीन सर्टेन कल्चर को ही बढ़ावा दे रहा है, ये तो एक शिक्षक को नहीं चाहिए करना है। एक विद्यार्थी के बीच सांस्कृतिक विभिन्नताओं तथा विविधता की अनदेखी करे, सांस्कृतिक विभिन्नताओं की हमें अनदेखी तो करना ही नहीं है, इन्हें इग्नोर तो करना ही नहीं है। यह संप्रेषित करे कि वह कक्षा के सभी संस्कृतियों का सम्मान करती है एवं महत्व देती है, बिल्कुल ठीक बात है। Communicate that she respects and value all culture in the classroom, classroom में जितने भी प्रकार के कल्चर है सभी का सम्मान कर रही है। विद्यार्थियों के बीच तुलना को अधिकतम करे तो तुलना को अधिकतम हमें करना नहीं है, तो right answer option number third ही हो जाएगा, हमें हर प्रकार की संस्कृति का सम्मान करना है। आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर फोर की तरफ। बच्चे प्रभावी रूप से सीखते हैं जब चिल्ड्रंस लर्न इफेक्टिवली when वे पाठ्यपुस्तक में दिए गए तथ्यों को याद करते हैं, वे श्यामपट्ट पर अध्यापक के द्वारा लिखे गए उत्तरों की नकल करते हैं। ना तो याद करने से प्रभावी रूप से लर्निंग होती है और ना ही नकल करने से होती है। वे विभिन्न गतिविधियों एवं कार्यों में सक्रिय रूप से भाग लेते हैं, बिल्कुल ठीक है, वो एक्टिवली पार्टिसिपेट करेंगे तब लर्निंग बेहतर होगी ही। शिक्षक कक्षा में होने वाली सभी घटनाओं व बच्चों को पूर्ण रूप से नियंत्रित करता है। Teacher fully control everything that happens in the class in the class including the children. Teacher ही सब कुछ हैंडल कर रहा है तो यहाँ पर भी इफेक्टिव लर्निंग नहीं होगी। Right answer option number third ही रहेगा। हमें हमेशा इस बात का ध्यान रखना है कि बच्चे सक्रिय रूप से पार्टिसिपेट करें। क्वेश्चन नंबर फाइव है, बच्चों को कक्षा में प्रश्न पूछने के लिए हतोत्साहित करना चाहिए, to be discourage to ask, discourage तो उन्हें नहीं करना है। अनुमति देनी, अनुमति नहीं देनी चाहिए, ये भी गलत है। प्रश्न पूछने से रोकना चाहिए, ये भी गलत है। पूछने के लिए प्रेरित करना चाहिए, बिल्कुल सही बात है, to be encourage to ask. हमें बच्चों को हमेशा क्वेश्चन पूछने के लिए प्रोत्साहित करना चाहिए, मोटिवेट करना चाहिए। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, निम्नलिखित में से कौन सी एक मुख्य भूमिका नहीं है जिसके द्वारा सार्थक अधिगम घटित होता है? Which of the following is not a key process through which a meaningful learning occur? पुनरावृत्ति एवं अभ्यास, फिर निर्देशन एवं संचालन, अन्वेषण एवं पारस्परिकरण और कंठस्थीकरण एवं स्मरण। ध्यान दीजिएगा, रिपीटेशन एंड प्रैक्टिस। प्रैक्टिस से हम कह सकते हैं कि हाँ लर्निंग हो सकती है, हालांकि इसमें भी रोट मेमोराइजेशन आ जाएगा, बट हम कह सकते हैं कि इसमें मीनिंगफुल लर्निंग कुछ हद तक हो सकती है। निर्देशन से तो बिल्कुल होगी, इंस्ट्रक्शन दोगे जब बच्चों को डायरेक्ट दोगे कि आपको इस तरह से सीखना है। अन्वेषण से तो सबसे अच्छी तरीके से होगी, एक्सप्लोरेशन एंड इंटरेक्शन से सबसे बेहतर तरीके से होगी, ये आंसर सबसे सही है। इसमें हमसे नोट पूछा गया था मेमोराइजेशन एंड रिकॉल, कंठस्थीकरण एवं स्मरण। तो कंठ जो मेमोराइजेशन वर्ड है ये तो फुली नेगेटिव है, ठीक है, इसलिए हम इस ऑप्शन को बिल्कुल ही निगलेक्ट करते हुए चलेंगे। हमसे नोट ही पूछा गया था, तो राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर फोर्थ हो जाएगा। अब यहाँ पे ध्यान रखो, अगर इसी क्वेश्चन में पूछ लेता कि निम्नलिखित में से कौन सी आ, सबसे अच्छी प्रक्रिया है जिसके द्वारा सार्थक अधिगम घटित हो सकता है, which of the following is the best key process through which meaningful learning occur, तब हम ऑप्शन नंबर थर्ड को टिक करते हैं। नोट पूछा गया इसलिए हम ऑप्शन नंबर फोर्थ की तरफ जा रहे हैं, ठीक है। ध्यान रखना, ना तो कोई ऑप्शन गलत होता है ना ही कोई ऑप्शन सही होता है, क्वेश्चन के अकॉर्डिंग डिसाइड होता है कि हमें कौन सा ऑप्शन सही करना है कौन सा ऑप्शन गलत करना है। क्वेश्चन नंबर सेवेंथ है, बहुत बेहतरीन क्वेश्चन है सेवेंथ।
निम्नलिखित में हमें स्तंभ का को स्तंभ खा से मिलाना है, तो मैं थोड़ा सा ऊपर ले जाता हूँ, हाँ इन्हें हमें मैच करना है। प्रतिभाशाली, प्रतिभाशाली क्या होंगे? धारा पढ़ा पढ़ने में कमी होगी, मूल संसाधनों के बारे में सोच सकता है, आसानी से विचलित होने की आदत, शीघ्रता से एवं स्वतंत्र रूप से सीखने की योग्यता। बिल्कुल ठीक बात है, गिफ्टेड चिल्ड्रन की एबिलिटी होती है कि वह बहुत जल्दी सीख लेते हैं, तो फर्स्ट का तो डी होगा, फर्स्ट का डी होगा तो ये वाला अपना गलत हो गया। लर्निंग डिसेबल यानी कि अधिगम अशक्तता, अधिगम अशक्तता वालों को पढ़ने में दिक्कत होती है, लेकिन रीडिंग फ्लुएंसी सेकंड का भी होगा, सेकंड का भी सिर्फ फर्स्ट में था, तो right answer option number first रहेगा। बाकी भी हम मिला लेते हैं। Creative person can think original solution, ADHD attention deficit hyper active disorder, इस तरह के जो बच्चे होते हैं वो एक जगह ज़्यादा टाइम तक नहीं बैठ पाते, वह एक जगह ध्यान नहीं लगा पाते, तो वो होते हैं एडीएचडी वाले बच्चे, ठीक है। तो राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर फर्स्ट होगा। अगर आप में से किसी ने the family man web series देखी हो तो the family man web series का जो सेकंड सीजन है, सेकंड सीजन में वो स्कूल की जो प्रिंसिपल है वो उसके फादर से बोलती है कि आपके बच्चे को एक डिसऑर्डर है, तो वो बोलता है क्या डिसऑर्डर है, कहना एडीएचडी है, attention deficit hyper activity disorder. अगर आपने वो वेब सीरीज को ध्यान से देखा हुआ तो शायद आपने ये पॉइंट नोटिस करा हो। आगे बढ़ेंगे question number eight. Question number eight है, और वो तारे ज़मीन वाली अलग है ना, तारे ज़मीन पर तो डिसलेक्सिया होता है उसको, नहीं तो आप उससे रिलेट कर लो। बच्चों की गलती हमें क्या बताती है? बार बार अभ्यास करने के लिए कहकर तुरंत सुधार देनी चाहिए, बार बार अभ्यास करने के लिए कहकर तुरंत सुधार देना चाहिए। देखते हैं आगे ऑप्शन पढ़ते हैं। अधिगम का एक भाग है तथा उनके विचारों में एक अंतर्दृष्टि देती है, बिल्कुल सही बात है, बहुत अच्छा ऑप्शन है ऑप्शन नंबर सेकंड। जो बच्चों के एरर्स होते हैं are a part of learning and given insight into their thinking, हमें पता चलता है कि बच्चे की थिंकिंग किस तरह की प्रोसेस है। महत्वहीन बिल्कुल नहीं है, प्रदर्शित करते हैं कि बच्चे कितने लापरवाह हैं, ये भी गलत है। तो right answer option number second होगा। क्वेश्चन नंबर नाइन है, मूल्यांकन को क्या होना चाहिए? देखिए जो मूल्यांकन यानी असेसमेंट होता है इसे पार्ट होना चाहिए आपकी लर्निंग प्रोसेस का, यानी अधिगम प्रक्रिया का भाग होना चाहिए। तो right answer option number first रहेगा, should be and part of a teaching learning process. केवल नंबरों के संदर्भ में नहीं होना चाहिए, वस्तुनिष्ठ प्रकार के लिखित कार्यों पर आधारित भी नहीं होना चाहिए, एक अलग गतिविधि के रूप में भी नहीं लेना है, हमें उसे लर्निंग प्रोसेस के रूप में ही लेना है कि मूल्यांकन से भी बच्चे कुछ ना कुछ सीखेंगे ही। संरचनात्मक दृष्टिकोण के अनुसार अधिगम है, in a constructivist frame learning is. संरचनात्मक दृष्टिकोण के अनुसार क्या है? निष्क्रिय एवं व्यक्तिपरक प्रक्रिया। भाई लर्निंग निष्क्रिय तो किसी ने भी नहीं बोला है। जानकारी के अर्जन की प्रक्रिया, process of acquisition of knowledge, कुछ हद तक ठीक है, लेकिन संरचनात्मक वाले ये बोलते हैं कि बच्चे अपने नॉलेज को बिल्ड करते हैं, एक्टिवली पार्टिसिपेट करते हैं, इस तरह से। तो ये भी कोई इस हिसाब से ज़्यादा ठीक लग नहीं रहा है। अनुभव के परिणाम के रूप में व्यवहार में एक परिवर्तन होने की प्रक्रिया, ये तो अधिगम की परिभाषा है।
और ये अधिगम की परिभाषा है बिहेवियरिस्ट के अनुसार, एक सक्रिय एवं सामाजिक प्रक्रिया, बिल्कुल ठीक बात है, right answer option number fourth ही रहेगा। जो कंस्ट्रक्टिविस्ट फ्रेम है वो ये बोलते हैं कि जो लर्निंग है वह active active and social process है, बच्चे इसमें एक्टिवली पार्टिसिपेट करते हैं और अपने आसपास के वातावरण से सीख रहे होते हैं। ठीक, थर्ड में भी हालांकि इन्होंने लर्निंग की डेफिनेशन दे रखी है, लेकिन ये बिहेवियरिस्ट के हिसाब से ज़्यादा सही है, हमें बताना है कंस्ट्रक्टिविस्ट के हिसाब से, तो उसके हिसाब से ऑप्शन नंबर फोर्थ ही सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर इलेवन है, जब शिक्षिका को विद्यार्थियों एवं उनकी योग्यताओं के बारे में सकारात्मक विश्वास होता है तब, सकारात्मक विश्वास मतलब जब टीचर को लगता है कि यार सारे बच्चे ही अच्छे हैं, सारे बच्चे ही सीख सकते हैं, तो विद्यार्थी कैसे होते हैं, विद्यार्थी निश्चिंत हो जाते हैं और सीखने के लिए किसी भी तरह का प्रयास करना बंद कर देते हैं। कहना कि बच्चे ऐसा सोचते हैं कि चलो हम तो शिक्षक तो ऐसा लगता है मुझे सब कुछ आता है, मुझे पढ़ने की जरूरत ही नहीं है, तो ये गलत बात है। ये उत्साह भंग हो जाता है, फिर दबाव में आ जाते हैं, ये भी गलत है। किसी भी रूप से प्रभावित नहीं होते, अरे ऐसा तो गलत हुआ नहीं, किसी ना किसी तरह से प्रभावित होंगे ही। Are eager and motivated to learn, बिल्कुल ठीक बात है, सीखने के लिए उत्सुक और प्रेरित हो जाते हैं जब उन्हें लगता है कि यार टीचर हमारे बारे में ऐसा सोचती है कि हम अच्छा पढ़ने वाले बच्चे में से हैं, हम काम सिंसियरली करते हैं, तो बच्चे और उत्सुक हो जाते हैं और अच्छे तरीके से काम करते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, एक शिक्षिका बच्चों को प्रभावी रूप से समस्या का समाधान करने में सक्षम बनाने के लिए किस तरह से प्रोत्साहित कर सकती है? A teacher can encourage children to become effective problem solver by, कैसे बना सकती है? पाठ्य पुस्तक के एक ही प्रकार के प्रश्नों के उत्तर के अभ्यास के लिए उन्हें पर्याप्त मात्रा में अवसर देकर, एक ही प्रकार के प्रश्नों के उत्तर के अभ्यास के लिए पर्याप्त समय देकर, ये कुछ ठीक नहीं लग रहा, क्योंकि यहाँ पर लिखा है एक ही तरह के क्वेश्चंस, यानी कि सिमिलर काइंड ऑफ क्वेश्चंस। और देख सकते हैं, और देख लेते हैं, पाठ्य पुस्तक में दी गई सूचनाओं के कंठस्थीकरण यार मेमोराइजेशन पर तो पहले ही बल नहीं देना हमें। बच्चों को समस्या के बारे में सहजानुभूत अनुमान लगाने एवं बहु विकल्पों को देखने के लिए प्रोत्साहित करके, ये बिल्कुल ठीक है। आप बच्चों को इनकरेज कर रहे हो कि यार गेस तो करो कि क्या हो सकता है इसका आंसर और इसके क्या क्या सॉल्यूशन हो सकते हैं वो निकालो। पाठ्य पुस्तक के सभी प्रश्नों के व्यवस्थित तरीके से समाधान लिखकर, ये भी गलत है। Right answer option number third रहेगा। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है कि वह गतिविधि जिसके प्रयोग में विद्यार्थियों की स्वयं पहल व प्रयास शामिल है, निम्न में से किसका उदाहरण है? Use of methods where learners own initiative and efforts are involve, बच्चे के खुद के प्रयास शामिल है। बच्चे के खुद के प्रयास निगमनात्मकता में तो होंगे नहीं, निगमनात्मक विधि चलती है आपके नियम से उदाहरण की ओर। लर्नर सेंटर, हाँ लर्नर सेंटर हो सकता है क्योंकि लर्नर सेंटर में बच्चे खुद ही समस्या को सोल्व करते हैं। परंपरागत विधि के अंदर तो आपकी लेक्चर मेथड वगैरह आ जाती है। इंटरपर्सनल इंटेलिजेंस का यहाँ पर कोई काम ही नहीं है, ये ऑप्शन ही भाई याद है। तो right answer option number second होगा, learner centred approach. Learner centred approach में प्रोजेक्ट मेथड, खेल विधि, ये जो विधि है ये लर्नर सेंटर्ड के अंदर आती हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, नीचे लिखी हुई स्थिति किस सिद्धांत को दर्शाती है? अच्छा, जो विद्यार्थी अच्छा प्रदर्शन नहीं कर पाते वे महसूस करते हैं कि पर्याप्त रूप से अच्छे नहीं हैं और हतोत्साहित महसूस करते हैं, तब उनमें बिना प्रयास के कार्य को आसानी से छोड़ देने की संभावना है। ये किस चीज़ को बताता है? जब बच्चों को लगता है यार हम अच्छे नहीं हैं तो फिर वो मेहनत भी नहीं करते, उन्हें लगता है कि ये काम अपने बस का नहीं है, फिर उसे करना छोड़ देते हैं। ये रिलेशन बताता है आपके संज्ञान यानी आपके कॉग्निशन और संवेग यानी कि आपके इमोशन। तो कॉग्निशन एंड इमोशंस के बीच में ये संबंध बता रहा है कि ये दोनों एक दूसरे पर डिपेंडेंट हैं। जब बच्चे को लगा कि मैं अच्छा नहीं हूँ, मैं अच्छे मैं अच्छे तरह से नहीं सीख सकता, तो उससे उसका संज्ञान इफेक्टिव हुआ, उसने संज्ञानात्मक रूप से काम करना बंद कर दिया, उसने सोचना ही छोड़ दिया। ठीक, तो राइट आंसर इसका ये रहेगा कि आंसर संज्ञान एवं संवेग संबंधित नहीं है, ये नहीं होगा। अनुवांशिकी का कोई काम नहीं है, अनुवांशिक पर्यावरण का काम नहीं है, यहाँ पर संज्ञान और संवेग का काम है कि संज्ञान एवं संवेग अलग नहीं है, ये दोनों जुड़े हुए हैं। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, निम्नलिखित में से कौन सा प्राथमिक समाजीकरण है? प्राथमिक समाजीकरण हो जाता है परिवार, याद रखिएगा फैमिली, परिवार, आपका पास पड़ोस और रिश्तेदार, ठीक है, ये होते हैं, इनके माध्यम से ये प्राथमिक एजेंट होते हैं समाजीकरण के, और ये सब होते हैं द्वितीयक। ठीक, याद रखिएगा इस बात को। जीन पियाजे के सिद्धांत का प्रमुख प्रस्ताव है कि बच्चों की सोच वयस्कों से बेहतर होती है, ऐसा कुछ नहीं बोला पियाजे ने। बच्चों की सोच मात्रात्मक रूप से वयस्कों से भिन्न होती है, ये भी गलत है। बच्चों की सोच गुणात्मक रूप से वयस्कों से भिन्न होती है, बिल्कुल सही है। बच्चों की सोच वयस्कों से भिन्न होती है, ये भी गलत है। जीन पियाजे ने बोला है कि जितना एक अडल्ट सोचता है, मान लो एक अडल्ट इतना सोचता है तो एक बच्चा भी इतना ही सोचता है, ठीक है। लेकिन डिफरेंस किसमें होता है? डिफरेंस होता है क्वालिटी में। क्वालिटी में चेंज होगा, क्वांटिटी सेम रहती है, क्वांटिटी I T Y होगा शायद, क्वांटिटी जो होती है वो सेम रहती है और क्वालिटी डिफरेंस होती है, ठीक। जेंडर क्या है? देखिए जेंडर कभी भी लिखा हुआ है तो जेंडर हमेशा सोशल कंस्ट्रक्ट होता है, यानी ये इसे किसने बनाया है? इसने समाज ने बनाया है। बायोलॉजिकल डिटर्मिनेंट्स क्या होता है? जो सेक्स होता है इसे बायोलॉजिकल डिटर्मिनेंट्स बोला जाता है, ठीक। तो ये क्वेश्चन जब भी करो तो आप इसे इंग्लिश में ही पढ़ना, क्योंकि हिंदी में जेंडर के लिए भी लिंग लिख दिया जाता है और सेक्स के लिए भी लिंग लिख दिया जाता है, तो आपको इसे इंग्लिश में ही पढ़कर आंसर टिक करना है। Which of the following correctly identifies the broad domain, broad domains of development? Development के broad domains को कौन आइडेंटिफाई करेगा? देखिए जो ब्रॉड डोमेन्स है, व्यापक आयाम है, उसके अंदर चार आयाम आते हैं, जिसमें एक तो आपका फिजिकल हो जाएगा, कॉग्निटिव, सोशल एंड इमोशन। कहाँ दिख रहा है? ऑप्शन नंबर फोर्थ में दिख रहा है, physical, cognitive, social and emotions. ये चार broad broad dimension, sorry broad domains हैं डेवलपमेंट के। बाकी ये कुछ ऐसा होता नहीं है, स्पिरिचुअलिटी वगैरह, स्पिरिचुअलिटी की बात करें तो ये आगे की बात है, हमें बच्चों के बारे में बात करना है।
क्वेश्चन नंबर 19 है, बुद्धि के बारे में कौन सा कथन सही है? Which of the following statement about intelligence is correct. बुद्धि अनुभव के परिणाम के रूप में व्यवहार में एक अपेक्षाकृत स्थायी परिवर्तन, ये बुद्धि नहीं है, ये तो आपका अधिगम है। ठीक है, बुद्धि एक अनुवांशिक विशेषक है जिसमें मानसिक गतिविधि जैसे स्मरण एवं तर्क शामिल होते हैं, ये तो इसकी एक नैरो डेफिनेशन हो गई। बुद्धि बहुआयामी है जिसमें बुद्धि परीक्षणों के द्वारा पूर्ण रूप से परिमेय ना की जाने वाली योग्यताएं, कई योग्यताएं शामिल हैं, ये बिल्कुल सही बात है। कल जो क्वेश्चन पेपर करा था हमने दिसंबर 2019 वाला, उसमें भी ये क्वेश्चन आया था कि इंटेलिजेंट मल्टी डायमेंशन है और इसकी सारी एबिलिटीज़ को आप कभी भी मेजर नहीं कर सकते हो। अभिसारी सोचने का तरीका नहीं है, बुद्धि में अभिसारी, अपसारी, आलोचनात्मक, क्रिटिकल एंड रिफ्लेक्टिव और जितनी भी तरह की थिंकिंग है वो सब आ जाती हैं। क्वेश्चन नंबर 20 है, प्रगतिशील शिक्षा में बच्चों को किस तरह देखा जाता है? In progressive education childrens are seen as. प्रगतिशील शिक्षा में बच्चों को देखा जाता है एक तरह से एक्टिव एक्सप्लोरर, यानी कि सक्रिय अन्वेषकों के रूप में। Right answer option number second रहेगा। पैसिव तो कभी बच्चों को मानते नहीं है। खाली स्लेट बच्चों को किसने बोला था? जॉन लॉक ने बोला था, याद रखिएगा। जॉन लॉक ने बोला था कि बच्चों का दिमाग खाली प्लेट के समान, खाली स्लेट होता है, ब्लैंक स्टेट होता है। इन्होंने बोला था टेबुला रासा, ऐसे ही कुछ। उन्होंने बच्चों के दिमाग को टेबुला रासा बोला था। टेबुला रासा मतलब एकदम खाली, छोटे वयस्कों के रूप में नहीं होता है। क्वेश्चन नंबर 21 है, लेव वाइगोत्स्की के अनुसार वाइगोत्स्की जब भी आ जाए तो सोशल एंड कल्चरल आपको देख लेना। सोशल कल्चरल जहाँ पर देखे वही इसका राइट आंसर रहेगा, क्योंकि वाइगोत्स्की की थ्योरी का ही नाम है सोशल सोशियो कल्चरल डेवलपमेंट। तो ये एक वाइगोत्स्की के अनुसार अधिगम एक सामाजिक प्रक्रिया है। निम्नलिखित में से कौन सा एक महत्वपूर्ण क्रियात्मक अवस्था एक पूर्व क्रियात्मक अवस्था काल के बच्चे की बच्चे को विशेषित करता है? Which of the following characteristic a child is pre operational stage, की बच्चा प्री ऑपरेशनल स्टेज में है। देखिए गोल डायरेक्टेड जो बिहेवियर है, लक्ष्य निर्देशित व्यवहार है, ये फर्स्ट स्टेज जो होती है सेंसरी मोटर स्टेज, उसकी विशेषता है। डिफर्ड इमिटेशन ये भी फर्स्ट स्टेज यानी सेंसरी मोटर स्टेज की ही अवस्था है। एंड सर्कुलर रिएक्शन ये भी आपकी फर्स्ट स्टेज की ही विशेषता है। तो राइट आंसर क्या होगा यहाँ पर? ऑप्शन नंबर थर्ड रहेगा। इरिवर्सिबिलिटी ऑफ थॉट्स ये जो है ये सेकंड स्टेज की विशेषता है, जिसे हम बोलते हैं प्री ऑपरेशनल स्टेज। तो राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर थर्ड हो जाएगा, विचारों की अनुत्क्रमणीयता। अनुत्क्रमणीयता का मतलब यही है कि अगर आप चीज़ों को उल्टा पुल्टा कर दो तो वो नहीं समझ पाते कि उल्टा करने पर वो वही रहेगा, ठीक है। इरिवर्सिबल थॉट्स नहीं कर पाते कि जैसे इरिवर्सिबल थॉट मतलब बर्फ़ से पानी बना है तो पानी से ही बर्फ़ बनेगा, ये वो नहीं समझ पाते जो छोटे बच्चे होते हैं।
ट्वेंटी टू है, किस स्टेज के बच्चे इसके अंदर आएंगे ये भी मैं लिख देता हूँ, दो से सात साल के बच्चे आएंगे। बच्चों और उनके अधिगम के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही है? बच्चों को सीखने के लिए अभिप्रेरणा तथा सीखने के लिए उनकी सक्षमता केवल अनुवांशिकता के द्वारा पूर्व निर्धारित होती, केवल अनुवांशिकता के द्वारा पूर्व निर्धारित कभी नहीं होती है। बच्चों की सामाजिक आर्थिक पृष्ठभूमि उनकी प्रेरणा एवं अधिगम सक्षमता को निर्धारित व सीमित करती है। सामाजिक और आर्थिक पृष्ठभूमि कोई ठीक नहीं लग रहा ये भी, क्योंकि बच्चे की बहुत सारी चीज़ें हैं जो उनकी अधिगम क्षमता को प्रभावित करती हैं, तो हम ये नहीं कह सकते कि सामाजिक आर्थिक पृष्ठभूमि ही प्रभावित करेगी। बच्चों को अधिगम हेतु प्रेरित करने के लिए उन्हें पुरस्कृत एवं दंड करना होता है। पुरस्कार और दंड की बात तो किसी ने भी नहीं करी, पुरस्कार की बात करी है बिहेवियरिस्ट ने, लेकिन दंड की बात तो किसी ने भी नहीं की। सही बच्चे सीखने के लिए स्वाभाविक रूप से प्रेरित होते हैं, ये बिल्कुल सही बात है। इसकी बात हर एक व्यक्ति करता है कि बच्चे बच्चे इन्हें बच्चों के अंदर इनेट एबिलिटी होती है सीखने की, वह स्वभाव से ही जिज्ञासु होते हैं। ट्वेंटी फोर है, चालक विकास की दर में व्यक्तिगत विविधताएं होती हैं। चालक विकास मतलब यहाँ पर मोटर डेवलपमेंट। मोटर डेवलपमेंट में इंडिविजुअल डिफरेंस होता है कि सभी का डेवलपमेंट अलग अलग तरीके से होता है, कोई जल्दी सीखता है, कोई थोड़ा लेट सीखता है। फिर भी चालक विकास क्रम से तक है। And at the sequence of motor development is from to from. देखिए मोटर डेवलपमेंट जो होता है व्यक्ति का वो होता है gross to fine. Gross to fine मतलब पहले बड़ी मसल डेवलप होती है फिर छोटी मसल डेवलप होती है। कहने का मतलब यह है कि बच्चा पहले दौड़ना सीख जाएगा, हाथ पैर चलाना सीख जाएगा, लेकिन हम लिखने की बात करें, लिखने के लिए जो एक स्मॉल मसल्स की ज़रूरत पड़ेगी, लिखना बच्चा बाद में सीखता है, ठीक है। या फिर दौड़ने की जगह मैं एक अच्छा सा एग्जाम्पल हाथ का ही ले लूँ तो बच्चा गिलास पकड़ना तो सीख जाएगा, लेकिन ग्लास तो पकड़ लेगा पूरे हाथ से, लेकिन लिखने के लिए उसकी फाइन मोटर स्किल की जरूरत पड़ेगी, तो वह बाद में डेवलप होगी। तो ग्रोस मोटर डेवलपमेंट पहले होता है एंड फाइन मोटर डेवलपमेंट बाद में होता है। इसके हम बात कर लेते हैं सेफेलोकोडल एंड प्रॉक्सिमोडिस्टल, दो तरह के डेवलपमेंट होते हैं। सेफेलोकोडल डेवलपमेंट के हिसाब से बच्चे का पहले सिर डेवलप होता है, फिर नीचे का धड़ डेवलप होता है, मतलब सिर से पैर तक बच्चे का डेवलपमेंट होना शुरू होगा। प्रॉक्सिमोडिस्टल ये बोलता है कि बच्चे का डेवलपमेंट होता है केंद्र से परिधि की तरफ। केंद्र से परिधि की तरफ मतलब बच्चे की पहले स्पाइनल कॉर्ड डेवलप होगी, बीच में जो हार्ट वगैरह है वो डेवलप होगा, फिर आसपास के जो ऑर्गन्स होते हैं वो डेवलप होते हैं। तो ये भी डायरेक्शन, ये है डायरेक्शन ऑफ डेवलपमेंट, ठीक। और इसे हम बोल सकते हैं ये है आपके डायरेक्शन ऑफ मोटर डेवलपमेंट, या फिर आप इसे बोल सकते हो कि ग्रॉस मोटर से फाइन मोटर की तरफ डेवलपमेंट हो रहा है, ये हो जाएगा सीक्वेंस हो जाएगा मोटर डेवलपमेंट का। The period that init initiates the transmission of adulthood is, वह अब वह अवधि जो वयस्क वयस्कता के संक्रमण काल की पहल करती है उसे क्या बोलते हैं। देखिए ये जो अवधि है ये एडोलेसेंस होती है। एडोलेसेंस को वयस्कता की दहलीज ही बोला जाता है, वयस्कावस्था।
वयस्कावस्था, जो वयस्क अवस्था होती है बच्चे की उसकी दहलीज बोला जाता है कि इसके बाद बच्चा वयस्क बनने वाला है। ठीक है, तो ये इसका राइट आंसर किशोरावस्था रहेगा। क्वेश्चन नंबर 27 है, जीन पियाजे के अनुसार बच्चे, पियाजे ने बच्चे को क्या माना? प्रेक्षणात्मक अधिगम की प्रक्रिया का अनुसरण करते हुए दूसरों का अवलोकन करके सीखते हैं। देखिए ऑब्जर्वेशनल लर्निंग की बात करिए वेंडूरा ने, किसने बात करी इसके बारे में? वेंडूरा ने, तो पियाजे तो इसका आंसर होगा नहीं। उद्दीपन अनुक्रिया के सावधानी पूर्वक नियंत्रणों द्वारा विशेष तरीके से सीखने के लिए किया जाता है, इसकी बात करते हैं व्यवहारवादी। व्यवहारवादी में कौन कौन आ जाएंगे? व्यवहारवादी में आपके यहाँ पर हम ले सकते हैं पावलोव, स्किनर, थॉर्नडाइक। ये बात करते हैं स्टिमुलस और रिस्पॉन्स के बारे में। पुरस्कार एवं दंड, दंड की बात तो किसी ने नहीं करी, पुरस्कार की बात फिर भी स्किनर ने थोड़ी बहुत करी है। ज्ञान को सक्रिय रूप से संचरित करते हैं जैसे जैसे वे दुनिया के व्यवहार कौशल का प्रयोग करते हैं तथा अन्वेषण करते हैं। Right answer option number fourth ही रहेगा। इसी की बात पियाजे करते हैं और जो संरचनावादी हैं वो यही बोलते हैं कि बच्चे ज्ञान को सक्रिय रूप से निर्मित करते हैं। क्वेश्चन नंबर 27 है, मौलिक संवाद जो बच्चे अपने आप से करते हैं उसे लेव वाइगोत्स्की ने क्या बोला? उसे लेव वाइगोत्स्की ने बोला है व्यक्तिगत वार्ता यानी कि प्राइवेट स्पीच। और इसी को पियाजे बोलते हैं कि बच्चे ईगोसेंट्रिक, ईगोसेंट्रिक होते हैं, इस वजह से खुद से बोल रहे होते हैं। 28 है, खिलौने, पहनावे की वस्तुएं, घरेलू सामग्री, व्यवसाय, रंगों को विशिष्ट लिंग के साथ संबंधित करना। आपने स्पेसिफिक सेक्स के साथ संबंध कर दिया कि लड़कियां इस तरह के कपड़े पहनेंगी, लड़के इस तरह के कपड़े पहनेंगे, लड़कियां यह काम करेंगी, लड़के यह काम करेंगे, इसे हम बोलते हैं जेंडर स्टीरियोटाइपिंग यानी कि जेंडर रूढ़िबाध्यता। Right answer option number first रहेगा, ये कोई जेंडर आइडेंटिटी नहीं होती। क्वेश्चन नंबर 29 है, एक प्रारंभिक कक्षा कक्ष में एक बच्ची अपने साथ जो अनुभव लाती उसका क्या करोगे आप? In elementary classroom it is important to the experiences that child bring with her. बच्चे अपने साथ जो अनुभव लेकर आता है उनकी अपेक्षा कभी नहीं करना है, उन पर ध्यान नहीं देना, ये भी नहीं करना, अस्वीकार भी नहीं करना, हमें उन्हें शामिल करना है और उनका संचय करना है। क्वेश्चन नंबर 30 है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है 30। एक बच्चा तर्क प्रस्तुत करता है कि हिंज को दवाई की चोरी नहीं करनी चाहिए, वह दवाई जो उसने उसकी पत्नी की जान बचाने के लिए जरूरी है, क्योंकि यदि भी ऐसा करता है तो उसे पकड़ा जाएगा और जेल भेज दिया जाएगा। कोलबर्ग के अनुसार वह बच्चा नैतिक समाज की किस अवस्था के अंतर्गत है? जब बच्चे, यहाँ पर बच्चे को डर किससे लग रहा है? यहाँ पर बच्चे को दंड से डर लग रहा है, पनिशमेंट से डर लग रहा है कि उसे जेल भेज दिया जाएगा। तो right answer option number second होगा, the punishment and obedience orientation, यानी कि आज्ञा पालन एवं दंड। आज्ञा पालन एवं दंड ये लेवल 1 है और ये स्टेज कौन सी है? 2 है। सामाजिक क्रम नियंत्रित अभिविन्यास, the social order maintaining orientation, ये आपका लेवल 2 है और ये स्टेज 4 के अंदर आता है। यूनिवर्सल एथेटिकल प्रिंसिपल, ये आपका लेवल 3 है और ये स्टेज 6 के अंदर आता है। द इंस्ट्रूमेंटल पर्पस ओरिएंटेशन, यांत्रिक उद्देश्य अभिविन्यास, ये लेवल यांत्रिक उद्देश्य अभिविन्यास ये है लेवल 1 और ये है स्टेज 2, ये स्टेज 1 होगी। ओबीडियंस एंड पनिशमेंट स्टेज 1 होगी।
ठीक है, लेवल वन स्टेज वन ही है, ये लेवल वन स्टेज टू होगा जो फोर्थ वाला है, ये लेवल थ्री स्टेज फाइव होगा, स्टेज सिक्स होगा जब यूनिवर्सल एथिकल प्रिंसिपल ओरिएंटेशन की बात करते हैं, and social order maintain orientation जो होता है वो लेवल टू स्टेज फोर के अंदर आता है। तो ये हमारे थर्टी क्वेश्चंस कंप्लीट होते हैं। यदि आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को प्लीज़ लाइक शेयर, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। प्लेलिस्ट में जाकर जितने ही प्रीवियस क्वेश्चन पेपर हैं सभी देख लीजिए। किसी क्वेश्चन में अगर डाउट रहता है तो उसके लिए आप कमेंट कर सकते हैं। ठीक है, तो क्लास ज्वाइन करने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।